बिहार शिक्षक भर्ती 2023 हेतु बिहार में स्वतंत्रता और गांधीवादी चरण को लेकर के बिहार के कौन-कौन स्वतंत्रता सेनानी रहे थे, विभिन्न आंदोलन में कौन-कौन नेतृत्व करता रहे थे और भी महत्वपूर्ण तथ्यों को लेकर के टुडे की वीडियो रहने वाली है मित्रों। तो जी हाँ, तो यदि आप बिहार शिक्षक भर्ती एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो टुडे की वीडियो आप सभी के लिए बेहद इंपॉर्टेंट होने वाली है। और यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए पास में जो बेल आइकन उसको प्रेस करेंगे ताकि समय से लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा मित्रों। और जिन विद्यार्थियों के द्वारा बिहार शिक्षक भर्ती 2023 हेतु बिहार स्पेशल जीके सीरीज लगाई जा रही है, जिसका पार्ट 6 लगा चुके हैं और इससे प्रीवियस पार्ट भी लगा चुके हैं, तो आप लोगों के द्वारा नहीं देखे हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहां जा कर के तथ्यात्मक सीरीज को देखें, उसके पश्चात MCQ सीरीज को लगाएं, जिससे कि जांच सकें कि हमारी कितनी तैयारी बेहतर चल रही है और कहां पर आपको अध्ययन की और ज़रूरत है। चलिए मित्रों, टुडे की वीडियो को हम आरंभ करते हैं। तो बिहार में स्वतंत्रता संग्राम और गांधीवादी चरण को लेकर के बिहार के कौन-कौन से स्वतंत्रता सेनानी रहे थे और कौन-कौन से सत्याग्रह जो है बिहार से आरंभ होते उनको लेकर के चंपारण सत्याग्रह जो कि 1917 ईस्वी में हुआ था, जो महात्मा गांधी का भारत में प्रथम सत्याग्रह था। प्रश्न बनेगा कि महात्मा गांधी का भारत में पहला सत्याग्रह कौन सा था, तो आपको जवाब देना है चंपारण सत्याग्रह। और कब हुआ था? 1917 ईस्वी में हुआ था। किसके विरुद्ध हुआ था ये? तो तीन कटिया प्रणाली के विरुद्ध हुआ था चंपारण सत्याग्रह। तीन कटिया पद्धति क्या थी? तो किसानों को अपने तीन बट्टे बीस भाग पर, भूमि के तीन बट्टे बीस भाग पर जो है नील की खेती करना अनिवार्य कर दिया गया था अंग्रेज सरकार के द्वारा, जिसके कारण से यह सत्याग्रह हुआ था। राजकुमार शुक्ल द्वारा गांधी जी को आमंत्रण किया गया था। कब किया गया था यदि इस तरह का प्रश्न बनता है तो लखनऊ अधिवेशन 1916 ईस्वी में ये इनको राजकुमार शुक्ल द्वारा गांधी जी को आमंत्रण दिया गया था। प्रमुख आंदोलनकारी थे बिहार के इस चंपारण सत्याग्रह में तो राजेंद्र प्रसाद, अनुग्रह नारायण सिंह, मजहरुल हक, ब्रज किशोर प्रसाद, शंभू शरण, ये जो थे बिहार वासी थे जिन्होंने चंपारण सत्याग्रह में प्रमुख भूमिका निभाई थी। और चंपारण एग्रेरियन समिति की स्थापना हुई थी, तो तत्काल आपको जवाब देना है चंपारण सत्याग्रह के अंतर्गत हुई थी, जिसके गठनकर्ता थे एडवर्ड अल्बर्ट गेट थे, जो कि उप राज्यपाल रहे थे बिहार के। यदि इनको लेकर के प्रश्न बनता है कि चंपारण एग्रेरियन समिति की गठनकर्ता थे तो एडवर्ड अल्बर्ट गेट जो उप राज्यपाल रहे थे बिहार के, चीज़ों को समझते हुए चलेंगे। और इसके अध्यक्ष थे एफ जी सिलाई। कल को यदि अध्यक्ष को लेकर के प्रश्न बनेगा तो आपका आंसर आना चाहिए एफ जी सिलाई थे। और इसके जो सदस्य रहे थे Gandhi ji, L C Adami, Krityanand Singh, D J Reid और जी रैनी इसके सदस्य रहे थे।
चंपारण सत्याग्रह में गांधी जी की क्या कुछ भूमिका रही थी बिहार में, उससे महत्वपूर्ण तथ्य हैं जो कि विभिन्न एग्जाम्स में बने हैं और आने वाले एग्जाम्स में बन सकते हैं। तो गांधी जी का पटना आगमन हुआ था, यदि कल को यह प्रश्न बनेगा तो 10 अप्रैल 1917 को गांधी जी पटना आए थे और मजरूल हक व बगान मालिक संघ के सचिव जेम्स विल्सन से इनकी भेंट की गई थी, इनके द्वारा भेंट की गई थी। यदि कल को प्रश्न बनेगा तो गांधी जी के पटना आगमन पर किन के से भेंट की गई थी, तो मजरूल हक, बागान मालिक संघ के सचिव जेम्स विल्सन से भेंट की गई थी। चीज़ों को बेहतर तरीके से समझते हुए चलेंगे। और मोतिहारी आगमन को लेकर के जब भी प्रश्न बनेगा कि मोतिहारी गांधी जी आए थे तो 15 अप्रैल 1917 को गांधी जी मोतिहारी आए थे। बेतिया आगमन, बेतिया में गांधी जी कब आए थे, तो 22 अप्रैल 1917 को बेतिया आए थे और हजारीमल धर्मशाला में इनके द्वारा विश्राम किया गया था। पूछा जा सकता है कि बेतिया आगमन पर गांधी जी के द्वारा किस धर्मशाला में विश्राम किया गया था, तो हजारीमल धर्मशाला। चंपारण एग्रेरियन एक्ट कब पारित हुआ था, तो चंपारण एग्रेरियन एक्ट जो है 1918 में पारित हुआ था। मोतिहारी आश्रम का शिलान्यास किया गया था गांधी के जो जी के द्वारा कब किया गया था, इसको लेकर के प्रश्न बनता है, तो 24 मई 1918 को मोतिहारी आश्रम का शिलान्यास गांधी जी के द्वारा किया गया था। चीज़ों को बेहतर तरीके से समझते हुए चलेंगे और एक एक तथ्य आप सभी के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है जो कि आपके एग्जाम में बनने वाला है। बिहार में असहयोग आंदोलन की क्या कुछ भूमिका रही थी, तो वहाँ से महत्वपूर्ण पॉइंट को याद रखेंगे। तो समर्थन में यानी कि बिहार के द्वारा जो समर्थन दिया गया था इस आंदोलन में 6 अप्रैल 1919 को बिहार में हड़ताल कर ली गई थी इस आंदोलन के समर्थन में। और महात्मा गांधी द्वारा बिहार में राष्ट्रीय महाविद्यालय व बिहार विद्यापीठ का उद्घाटन किया था। यदि कल को यह प्रश्न बनेगा तो आपका जवाब होना चाहिए 6 फरवरी 1921 को महात्मा गांधी जी के द्वारा बिहार में राष्ट्रीय महाविद्यालय और बिहार विद्यापीठ का उद्घाटन किया गया था। प्रिंस ऑफ वेल्स के पटना आगमन पर या पूछा जा सकता है कि प्रिंस ऑफ वेल्स पटना कब आए थे, तो आपको जवाब देना है 22 दिसंबर 1921 को। और इनके आगमन पर ही बिहार में जो है हड़ताल की गई थी। प्रमुख नेता रहे थे बिहार से शाह मोहम्मद जुबैर जो कि मुंगेर के, और गुलाम इमाम पटना, गोरख प्रसाद मोतिहारी, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, धरणीधर प्रसाद आदि ये प्रमुख नेता रहे थे। बिहार में स्वराज दल का गठन हुआ था। यदि कल को यह प्रश्न बनेगा तो आपको जवाब देना है। बिहार में स्वराज दल का जो गठन हुआ था 1923 में हुआ था। इसके अध्यक्ष रहे थे, यदि कल को यह प्रश्न बनता है तो इसके अध्यक्ष जो थे नारायण प्रसाद थे।
इमारत ए सरिया यानी कि फुलवारी का गठन किनके द्वारा किया गया था? कल को यह प्रश्न बनेगा। तो मौलाना सज्जाद के द्वारा इमारत ए सरिया का गठन किया गया था बिहार में। कांग्रेस का अधिवेशन बिहार में हुआ था तो 1922 ईस्वी में इसकी अध्यक्षता की गई थी, चित्तरंजन दास के द्वारा की गई थी। कल को यह प्रश्न बनेगा कि कांग्रेस का अधिवेशन बिहार में हुआ था तो 1922 में अध्यक्षता चित्तरंजन दास के द्वारा की गई थी। स्वराज दल का गठन हुआ था और शाहबाद से नशाबंदी आंदोलन का प्रारंभ हुआ था। कल को यह प्रश्न बनेगा कि बिहार के किस जिले से नशाबंदी आंदोलन का प्रारंभ हुआ था, तो आपको जवाब देना है शाहबाद से। बिहार में साइमन कमीशन को लेकर के महत्वपूर्ण तथ्य हैं। तो बिहार में साइमन कमीशन का जो बहिष्कार किया गया था, लीडर्स मैनिफेस्टो के पर हस्ताक्षर 1 नवंबर 1927 को किए गए थे। यदि कल को यह प्रश्न बनेगा कि लीडर्स मैनिफेस्टो पर हस्ताक्षर किए गए थे तो 1 नवंबर 1927 को किए गए थे। और लीडर्स मैनिफेस्टो पर हस्ताक्षर करने वाले बिहार के प्रमुख नेता कौन-कौन थे, कल को यह प्रश्न बनता है। तो अली इमाम, सच्चिदानंद सिन्हा और इस्माइल खां, जो कि इस पर हस्ताक्षर करने वाले बिहार के प्रमुख नेता थे। अली इमाम की अध्यक्षता में पटना में सर्वदलीय सभा का गठन हुआ था। यदि पूछा जाएगा कल को कि बिहार में सर्वदलीय सभा का गठन हुआ था तो अली इमाम की अध्यक्षता में कहाँ पर हुआ था? पटना में हुआ था गठन। आयोग के सदस्यों का पटना आगमन, तो इनके आयोग के सदस्यों का पटना आगमन हुआ था। कल को यह प्रश्न बनेगा तो 12 दिसंबर 1928 को आयोग के सदस्यों का पटना आगमन हुआ था। और आयोग का स्वागत किसके द्वारा किया गया था, कल को यह प्रश्न बनेगा तो महाराजा डुमराव के द्वारा इस आयोग के सदस्यों का स्वागत किया गया था। बिहार में सविनय अवज्ञा आंदोलन, कल को यह प्रश्न बनता है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत हुई थी, तो ये आपको जवाब रख, याद रखना है 6 अप्रैल 1930 को सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत हुई थी। दांडी यात्रा में बिहार के प्रतिभागी कौन-कौन रहे थे, तो गिरवरधारी चौधरी, जिन्हें कारो बाबू के नाम से जाना जाता है। पूछा जा सकता है कि बिहार के कौन से व्यक्ति दांडी यात्रा में प्रतिभागी रहे थे, तो आपका जवाब होना चाहिए गिरवरधारी चौधरी या कारो बाबू, ऑप्शन में आपको मिल जाएगा। पटना में स्वदेशी संघ की स्थापना कब हुई थी, कल को यह प्रश्न बनेगा, तो आपका जवाब होना चाहिए कि पटना में स्वदेशी संघ की जो स्थापना हुई थी 1930, मई 1930 में हुई थी। और यहाँ पर सोडे से नमक बनाने पर बल दिया गया था। पूछा जा सकता है कि किस आंदोलन में सोडे से नमक बनाने पर बल दिया गया था, तो आपका जवाब होना चाहिए सविनय अवज्ञा आंदोलन।
जिसमें बिहार के जो हैं सारण व चंपारण से नमक सत्याग्रह का प्रारंभ हुआ था। कल को यदि पूछा जाएगा कि बिहार के कौन से जिले हैं जहां से नमक सत्याग्रह का आरंभ हुआ था, तो आपको जवाब देना है सारण और चंपारण। इसके प्रमुख नेता थे तो राजेंद्र प्रसाद मोतिहारी से, जे बी कृपलानी मोतिहारी और विपिन बिहारी वर्मा सारण व चंपारण से इसके प्रमुख नेता रहे थे। यदि कल को यह प्रश्न बनता है कि श्री कृष्ण सिन्हा के नेतृत्व में बिहार में प्रांतीय सरकार का गठन कब हुआ था, मोस्ट इंपोर्टेंट है, कई बार एग्जाम में प्रश्न बना है, रिपीटेड है। तो प्रांतीय सरकार का जो गठन हुआ था 2 जनवरी 1946 में हुआ था। किसके नेतृत्व में हुआ था यदि यह प्रश्न बनेगा तो श्री कृष्ण सिन्हा के नेतृत्व में हुआ था प्रांतीय सरकार का गठन। बिहार में प्रांतीय किसान सभा के संस्थापक थे तो श्री कृष्ण सिन्हा थे। कल को यह प्रश्न बनेगा कि बिहार में प्रांतीय किसान सभा का गठन हुआ था तो 1929 में हुआ था। राजकुमार शुक्ल के गांव का नाम था तो राजकुमार शुक्ल बिहार के एक क्रांतिकारी थे, ये आप याद रखें। और इनके गांव का नाम था मुरली बरहवा। कल को यदि यह प्रश्न बनेगा कि राजकुमार शुक्ल किस गांव से संबंध रखते हैं तो मुरली बरहवा इनके गांव का नाम था। बिहार में व्यक्तिगत सत्याग्रह को लेकर के महत्वपूर्ण तथ्य हैं, जो कि कांग्रेस के रामगढ़ अधिवेशन बिहार से प्रारंभ हुआ था। कौन सा अधिवेशन था? तो बिहार में जो तिरपनवां अधिवेशन हुआ था, रामगढ़ अधिवेशन, इसकी अध्यक्षता की गई थी। कल को यह प्रश्न बनेगा तो मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद के द्वारा इसकी अध्यक्षता की गई थी। बिहार के प्रथम व्यक्तिगत सत्याग्रही कौन थे? यदि कल को यह प्रश्न बनेगा कि बिहार के प्रथम व्यक्तिगत सत्याग्रही थे तो श्री कृष्ण सिन्हा थे। बिहार के व्यक्तिगत द्वितीय सत्याग्रही कौन थे? कल को यह प्रश्न बनेगा तो अनुग्रह नारायण सिंह थे। चीज़ों को ध्यान से समझते हुए चलेंगे और स्क्रीनशॉट लेते हुए चलेंगे और कंप्लीट वीडियो को देखें, जिससे कि जो भी तथ्य हैं, जो भी डाउट हैं आपके क्लियर होते चलें और आने वाले एग्जाम में आप बेहतर स्कोर कर सकें। श्री कृष्ण सिन्हा, जिनकी यदि कल को प्रश्न बनेगा कि गिरफ्तारी कहाँ से की गई थी तो गया से ये गिरफ्तार कर लिए गए थे अंग्रेज सरकार के द्वारा। और अनुग्रह नारायण सिंह की गिरफ्तारी यदि कहाँ से की गई थी, यदि यह प्रश्न बनेगा तो इनकी जो गिरफ्तारी हुई थी पटना में अंग्रेज सरकार के द्वारा ये गिरफ्तार कर लिए गए थे। बिहार में भारत छोड़ो आंदोलन को लेकर के क्या कुछ बिहार के क्रांतिकारियों का योगदान रहा था? तो राजेंद्र प्रसाद की गिरफ्तारी कब की गई थी, यदि कल को यह प्रश्न बनेगा तो 9 अगस्त 1942 को। यदि कल को यह प्रश्न बनेगा कि भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत की गई थी तो ये आपको जवाब देना है 8 अगस्त 1942।
को भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत की गई थी। गिरफ्तार करता कौन थे, यानी अंग्रेज सरकार के कौन गिरफ्तार करता थे जिनके द्वारा राजेंद्र प्रसाद जी को गिरफ्तार किया गया था? तो डब्ल्यू जी आर्चर थे, जो कि जिलाधिकारी थे पटना के। कहाँ पर इन्हें या कौन सी जेल में रखा गया था राजेंद्र प्रसाद जी को? यदि कल को यह प्रश्न बनेगा तो जेल में, यानी कि बांकीपुर जेल में इन्हें रखा गया था। इनके महाधिवक्ता बलदेव सहाय द्वारा त्यागपत्र दे दिया गया था। जयप्रकाश नारायण द्वारा आज़ाद दस्ते का गठन किया गया था। पूछा जाएगा कि आज़ाद दस्ते का गठन किया गया था तो जयप्रकाश नारायण द्वारा या जेपी नारायण आपको ऑप्शन मिल जाएगा, जो कि राजविलास जंगल नेपाल में इसका गठन किया गया था। चीज़ों को ध्यान से समझते हुए चलेंगे। छात्रों द्वारा कांग्रेस प्रस्ताव का समर्थन किनके द्वारा किया गया था? तो अंजुमन इस्लामिया हॉल के द्वारा किया गया था। चीज़ों को ध्यान से समझते चलेंगे। तो महिला चरक क्लब यानी कि कदम कुआँ द्वारा जुलूस निकाला गया था। कहाँ से? तो पटना से निकाला गया था। इसकी अध्यक्षता की थी तो श्रीमती भगवती देवी ने की थी, जो कि राजेंद्र प्रसाद की बहन थी। पूछा जा सकता है कि महिला चरखा क्लब की अध्यक्ष श्रीमती भगवती देवी का राजेंद्र प्रसाद से क्या संबंध है? तो ये उनकी बहन थी। चीज़ों को ध्यान से समझते हुए चलेंगे। जयप्रकाश नारायण द्वारा ध्रुव दल की स्थापना की गई थी। यदि कल को यह प्रश्न बनेगा कि ध्रुव दल की स्थापना की गई थी तो जेपी नारायण के द्वारा की गई थी। पटना सचिवालय गोलीकांड कब हुआ था? यहाँ से कल को प्रश्न बनेगा तो आपका जवाब होना चाहिए यह जो हुआ था 11 अगस्त 1942 को हुआ था। इसमें अभियुक्त कौन-कौन थे? तो जी आर्चर जिलाधिकारी जो पटना के थे। कितने छात्रों की मृत्यु हुई थी? तो सात छात्रों की इस गोलीकांड में मृत्यु हो गई थी। पटना सचिवालय गोलीकांड में शहीद हुए थे बिहार के कौन-कौन से प्रमुख व्यक्तित्व थे? तो उमाकांत प्रसाद सिन्हा जो कि नरेंद्रपुर सारण से संबंध रखते हैं, जो इस गोलीकांड में शहीद हुए थे। राजेंद्र सिंह जो बनवारी चक सारण से संबंध रखते हैं, शहीद हुए थे। जगपति कुमार खरारी औरंगाबाद, वर्तमान में इसका संभाजी नगर नाम हो गया है, परिवर्तित हो गया है औरंगाबाद का, तो ये भी आपको चीज़ें समझनी है, संबंध रखते हैं। सतीश प्रसाद झा खड़हरा भागलपुर से संबंध रखते हैं और भागलपुर को आपको नाम सुनते ही याद होना चाहिए, इसे सिल्क सिटी कहा जाता है। राम गोविंद सिंह जो कि दशरथ पटना से संबंध रखते हैं और नंबर वन पर है पटना जनसंख्या की दर से। देवी प्रसाद चौधरी सिलहट जमालपुर से संबंध रखते हैं और रामना रामानंद सिंह सादत नगर पटना से संबंध रखते हैं। ये बिहार के प्रमुख व्यक्तित्व थे जो कि इस गोलीकांड में शहीद हुए थे।
पृथक बिहार प्रांत के गठन की मांग 1908 ईस्वी में नवाब सरफराज हुसैन खां के नेतृत्व में बिहार कांग्रेस कमेटी का गठन हुआ था और इसकी अध्यक्षता जो की गई थी वो हसन इमाम के द्वारा की गई थी। पूछा जा सकता है कि 1908 में बिहार कांग्रेस कमेटी का गठन हुआ था, उसकी अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी? तो हसन इमाम के द्वारा की गई थी। उन्नीस सौ चौरानवे में ईस्वी में प्रकाशित पत्रिका जिसका नाम था बिहार टाइम्स, कल को पूछा जा सकता है कि बिहार टाइम्स पत्रिका का प्रकाशन हुआ था और इस पत्रिका में जो मांग की गई थी सम, बिहार को पृथक करने की की गई थी, जिसके संपादक रहे थे महेश नारायण रहे थे। यदि कल को यह प्रश्न बनेगा कि बिहार टाइम्स पत्रिका के संपादक रहे हैं तो आपको जवाब देना है महेश नारायण रहे थे और इस पत्रिका में बिहार प्रांत के गठन की मांग की गई थी। 1906 ईस्वी में सच्चिदानंद सिंह व महेश नारायण द्वारा स्वतंत्र बिहार की मांग हेतु पुस्तिका प्रस्तुत की गई थी और राजेंद्र प्रसाद द्वारा बिहारी छात्र सम्मेलन में मांग की गई थी बिहार प्रांत के गठन की। एक एक बिंदु महत्वपूर्ण है, आने वाले एग्जाम से बन सकता है, इसलिए चीज़ों को ध्यान से समझेंगे। बिहार प्रादेशिक सम्मेलन कल को यह प्रश्न बनेगा तो हुआ था 1908 में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? पटना अधिवेशन में, यानी कि पटना में हुआ था। किसके प्रस्ताव पर हुआ था? तो मोहम्मद फखरुद्दीन द्वारा प्रस्ताव दिया गया था जब बिहार प्रादेशिक सम्मेलन हुआ था। चीज़ों को ध्यान से समझते हुए चलेंगे, जो कि आपके एग्जाम्स में बेहद इम्पोर्टेंट है। बिहार में कौमी सेवक दल की स्थापना हुई थी। कल को यदि यह प्रश्न बनता है कि बिहार में कौमी सेवक दल की स्थापना हुई थी तो 27 नवंबर 1921 में हुई थी। बिहार में कैदियों ने विदेशी वस्त्रों का बहिष्कार किया गया था, जिसे नंगी हड़ताल कहा जाता है। किस जिले से आरंभ हुई थी? तो सारण जिले से ये जो है नंगी हड़ताल, यानी कि बिहार में कैदियों के द्वारा विदेशी वस्त्रों का बहिष्कार कर दिया गया था, सारण जिले में हुआ था। बिहार में होम रूल आंदोलन के अध्यक्ष थे तो मजहरुल हक थे। कल को यह प्रश्न बनेगा कि बिहार में होम रूल आंदोलन के अध्यक्ष रहे थे तो मजहरुल हक। बिहार के प्रथम भारतीय प्रधानमंत्री प्रांतीय सरकार के प्रमुख थे। कल को यह प्रश्न बनेगा कि बिहार के प्रथम भारतीय प्रधानमंत्री प्रांतीय सरकार के प्रमुख यूनुस थे।
बिहार छात्र परिषद के गठन का नेतृत्व प्रदान किया, किनके द्वारा प्रदान किया, यह कल को यह प्रश्न बनेगा, तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने इनको नेतृत्व प्रदान किया था। जयप्रकाश नारायण हजारीबाग जेल से फरार हुए थे, कौन सा पर्व था, इस तरह भी प्रश्न बन सकता है, तो दीपावली के पर्व पर ये जेल से भागने में सफल रहे थे। राष्ट्रपति पद से सेवानिवृत्त होने के पश्चात राजेंद्र प्रसाद मृत्यु तक कहाँ रहे थे, कल को प्रश्न बन सकता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, क्योंकि राष्ट्रीय पद से जब ये सेना निवृत्त हो गए थे तो उसके पश्चात ये कहाँ पर रहे थे, तो ये सदाकांत आश्रम पटना में रहे थे। ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। दानापुर छावनी के भारतीय सैनिकों ने कंपनी के विरुद्ध विद्रोह किया था। यदि कल को यह प्रश्न बनेगा कि दानापुर छावनी के भारतीय सैनिकों के द्वारा कंपनी के विरुद्ध विद्रोह किया गया था, कब किया गया था, 25 जुलाई अठारह सौ सत्तावन में किया गया था। एक एक चीज़ों को आप बेहतर तरीके से समझेंगे। तो ये थी मित्रों टुडे के सबसे अहम और इम्पोर्टेंट सेलेक्टेड सीरीज स्वतंत्रता संबंधी गांधी और बिहार के महत्वपूर्ण व्यक्तित्वों के योगदान, योगदान को लेकर के। मित्रों आशा करते हैं टुडे की सीरीज आपको पसंद आई है। सीरीज पसंद आई है तो मोर देन लाइक और शेयर करेंगे, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि बेहतर तरीके से तैयारी और रिवीजन आप कर सकें और बेहतर स्कोर्स आप बिहार शिक्षक भर्ती में कर सकें। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक आप सभी लोग पढ़ते रहिए, मस्त रहिए। धन्यवाद मित्रों।